नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ssc gd constable की मेडिकल डेट के ऊपर। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोग बेसब्री से मेडिकल डेट का इंतजार कर रहे हैं। सभी को इंतजार है कि आपकी मेडिकल डेट कब अनाउंस की जाएगी, कब आपके एडमिट कार्ड्स जारी किए जाएंगे, और भी बहुत सारे सवाल आप सभी लोगों के मन में चलते रहते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि आपके जो मेडिकल है वो 26 अगस्त से कंडक्ट करवाए जाएंगे, बट कुछ कारण की वजह से 26 अगस्त से आपके जो मेडिकल है वो कंडक्ट नहीं हो पाए। किसी कारण से आपके जो नोटिस है वो जारी नहीं किया गया, क्योंकि कुछ डिपार्टमेंटल इश्यू थे जिनकी वजह से 26 अगस्त का जो प-, प्लान उन्होंने बनाया था आपके मेडिकल कंडक्ट करवाने का, वो वहां पर कैंसिल उनको करना पड़ा। अब सवाल उठता है कि अगर 26 अगस्त को मेडिकल नहीं हो पाए तो अब आपके जो मेडिकल है वो कब तक कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक हमारे जानकार हैं उनसे बात की थी, और ऐसा नहीं है कि मैंने आज ही बात की थी, ठीक है, मेरी 20 तारीख से उनसे बात चल रही है और आज तक जब मुझे उन्होंने 2-3 बार कुछ बातें बताई उसके बाद ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और जो बात मेरी उनके साथ हुई, फर्स्ट टाइम आपको कोई भी नहीं दिखाता, फर्स्ट टाइम मैं आपको दिखा भी रहा हूँ कि मेरी उनसे क्या बात चल रही है 20 तारीख से, ठीक है। साइड स्क्रीन के ऊपर मैंने, अ, स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा दी, आप देख सकते हैं। अ, 20 तारीख को मेरी बात हुई थी, उस समय उन्होंने एक सर्कुलर दिखाया था मुझे, ठीक है, अब, अ, मेडिकल, अ, के रिगार्डिंग, जो चीज़ मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि वो कॉन्फिडेंशियल है, ठीक है, क्योंकि उसके बाद अगर ऐसा कुछ होता है तो शायद उनकी भी, अ, नौकरी पे बनाए और हमारी के ऊपर भी बनाए, ठीक है। सो वो चीज़ मैं आपको नहीं दिखा सकता, इसलिए मैंने उसको, अ, आपकी ओपन नहीं किया उस सर्कुलर को, ठीक है। 20 तारीख की बात है। नीचे आप देखेंगे उसके बाद 22 तारीख की बात है कि, अ, मैंने उनसे कॉल किया था उसके बाद 21 तारीख को कि सर मुझे बताना क्या है क्या नहीं है, तो उन्होंने बताया था कि सर, अ, आप पढ़ सकते हैं साइड में कि, अ, सर जो है मेडिकल डेट का भी कंफर्म नहीं हुआ है, 26 तारीख को ही आपकी जो थी, अ, वो मेडिकल डिसाइड किया गया था, बट कुछ कारण की वजह से ना जाने क्या हुआ कि उन्होंने वो चेंज करना पड़ा, अभी कोई भी सर्कुलर जारी नहीं हुआ है और कोई अपडेट होगी तो मैं आपको बताऊंगा। तो उस दिन मेरा कोई नेटवर्क इश्यू था, तो अगले दिन सुबह चार साढ़े चार बजे मैंने उनको रिप्लाई किया शुक्रिया का। उसके बाद मैंने उनको दोबारा आज, अ, मैसेज किया था कि सर आप हमें बताना कि क्या कोई अपडेट है या नहीं है। सो उनका फिर रिप्लाई आया है कि अभी तक तो जो मैंने आपकी बात हुई थी हमारी 22 तारीख को वही सब कुछ है, कुछ कंफर्म नहीं है, बट सुनने में ये भी आ रहा है कि अभी जो आपके हैं वो सेकेंड या third week of the September के अंदर आपके कंडक्ट करवाए जा सकते हैं, बट अब ये कंफर्म नहीं है, इसके लिए सर्कुलर जारी नहीं हुआ है। अगर एक बार सर्कुलर जारी हो जाता है तो वो आपको और हमें बता देंगे कि भाई हाँ अब आपकी मेडिकल के लिए हमारा सर्कुलर आ चुका है और आपका जो मेडिकल है वो सेकंड अगर वीक के अंदर होता है तो कितनी तारीख को और थर्ड वीक में होता है तो कितनी तारीख को आपका जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। सो अभी तक तो यही इंफॉर्मेशन है जो अभी तक मैंने आपके साथ शेयर की है। सो अगर हम उनकी मानते हैं तो आपका जो मेडिकल है वो सेकंड या थर्ड वीक ऑफ सितंबर के अंदर, तो मतलब सेकंड का मतलब है कि आपका 7 से लेकर 14 तक और उसके बाद 21 तारीख तक, इनके बीच में कभी भी 7 से 21 के बीच में कभी भी हो सकता है, लेकिन एक्चुअल डेट जब हमें पता लगेगी तो ऐसे ही मैं आपके सामने शेयर कर दूंगा। बट अभी आप ये मानकर चल सकते हैं कि आपका या तो सेकेंड वीक या थर्ड वीक के अंदर जो आपका मेडिकल है वो कंडक्ट होने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि अगर कहीं ना कहीं वो कहते हैं ना आग लगती है तभी धुआं उठता है, तो कोई ना कोई अगर बात उठ रही है तो इसका मतलब है कि जल्दी इनके लिए एक सर्कुलर भी जारी हो जाएगा, डेट भी जारी कर दी जाएगी और आपके मेडिकल भी कंडक्ट करवा दिए जाएंगे। तो आप सभी लोग तैयार रहें, सभी लोग बिल्कुल अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह तैयार रखें, आप मेडिकली फिट हो जाएं, क्योंकि सितंबर के सेकंड या थर्ड वीक में ही मुझे लगता है कि आपका जो है वो करवा दिया जाएगा कंडक्ट, और डेट आपको जैसे ही मुझे पता लगेगी मैं कंफर्म करके आपको बता दूंगा, ठीक है। तब तक के लिए आप सेफ रहिए, घर में रहिए, मेडिकली फिट रहिए, डॉक्यूमेंट्स को ठीक कर लीजिए, और कोई अगर आपको टैटू वगैरह रिमूव करवाने या कुछ और चीज़ें आपको करवानी है तो आप वो करवा सकते हैं, जिससे कि मेडिकल जब होगा तो आपको कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि मेडिकल फास्ट फास्ट कंडक्ट करवाए जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी लेट हो चुका है आपके लिए, ठीक है। सो बस यही कुछ जानकारी थी जो आपके साथ शेयर करनी थी, और कोई जानकारी होगी तो मैं आपको ज़रूर दूंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा, नमस्कार।